आज मैं लाई हूँ आपकी रिक्वेस्ट पे बहुत ही टेस्टी, डिलीशियस, बनाने में आसान bread rasmalai. मेरी झटपट रेसिपीज़ में एक और रेसिपी bread rasmalai. ये देखने में जितनी टेस्टी लग रही है, बनाने में बहुत ही आसान है। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने जो भी Ingredients लिए हैं वो सबके घर पे ऑलरेडी होते हैं। बहुत ही आसान है ये बनानी। इस रेसिपी का नाम है bread rasmalai. ब्रेड का इस्तेमाल होता है पर टेस्ट बिल्कुल rasmalai जैसा आएगा। मैं जो भी आपके साथ रेसिपी शेयर करती हूँ वो ट्राइड एंड टेस्टेड होती है, तो इस रेसिपी के एंड तक बने रहें और सारे टिप्स एंड ट्रिक्स को अच्छे से फॉलो कीजिए। मेरी गारंटी है ये rasmalai आपकी बिल्कुल हलवाई जैसी rasmalai बनने वाली है।
स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल sg food world में। अपने स्नेह और प्यार को बनाए रखें और सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं।
अब गैस ऑन करेंगे और उस पर रखेंगे कढ़ाई। मैंने यहाँ पे नॉनस्टिक कढ़ाई ली है, आप पतीला भी ले सकते हैं नॉर्मल। इसमें ऐड करेंगे वन लीटर full cream milk. ध्यान रखिएगा rasmalai बनाने के लिए full cream milk का ही इस्तेमाल करें। आप भैंस का दूध भी ले सकते हैं, होल मिल्क होना चाहिए। अब हाई फ्लेम पर दूध को उबलने देंगे और साथ-साथ स्टर करते रहेंगे ताकि जो मलाई है वो साइडों में लगी ना रह जाए। अब दूध में बॉईल आ चुका है, अब फ्लेम को लो कर देंगे और इसको पकने देंगे। दूध को लो टू मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे, बीच-बीच में स्टर करते रहेंगे। साइड में जो मलाई है उसको स्क्रैच कर लेंगे ताकि ये rabri बन जाए। और दूध की क्वांटिटी जब तक आधी नहीं हो जाती, यानी कि हाफ लीटर, तब तक इसको पकने देंगे। और जैसे ही क्वांटिटी हाफ हो जाएगी, जैसे कि आप देख सकते हैं, तो इसमें ऐड करेंगे काजू। ये दस है, मैंने चॉप कर लिए हैं इसको। साथ ही साथ इसमें ऐड करेंगे बादाम, ये भी चॉप कर लिए हैं। क्वांटिटी दस लेंगे और थोड़े से बचा लेंगे गार्निश के लिए। अब मैं इसमें ऐड करूँगी पिस्ता, जो कि चॉप कर लिया है मैंने। थोड़ी सी पिस्ता भी बचा लेंगे गार्निश के लिए। अब मैं इसमें ऐड करूँगी elaichi पाउडर। दो elaichi के दानों को मैंने अच्छे से पीस लिया है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इससे। दो चुटकी भर Saffron भी इसमें ऐड कर देंगे, इससे बहुत ही अच्छा कलर आता है, बिल्कुल हलवाइयों जैसा। rasmalai में मिठास के लिए मैं ऐड करूँगी पचास ग्राम चीनी। सारे Ingredients को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। चीनी की जगह आप कंडेंस मिल्क भी ऐड कर सकते हैं, बाज़ार से आसानी से मिल जाता है। पर मैंने आपको वादा किया था जो भी घर पे Ingredients होंगे मैं उन्हीं से आपको rasmalai बनवाऊंगी और बहुत ही टेस्टी बनने वाली है, मेरी गारंटी है। फटाफट बनने वाली ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अच्छे से मिक्स करते रहेंगे और जो भी साइडों में मलाई है उसको स्क्रैच कर लेंगे। कढ़ाई के नीचे तले से भी अच्छे से स्क्रैच कर लेंगे। बार बार स्क्रैच करने से क्या होगा, जो भी मलाई इकट्ठी हो रही है ना वो rabri का काम करेगी। देखिए Saffron की वजह से कितना बढ़िया कलर आ गया है दूध में।
लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको पकाएंगे जब तक ये एक चौथाई ना रह जाए, मतलब एक लीटर का एक चौथाई। दूध को बीच-बीच में स्टर करते रहिए कंटिन्यूस। देखिए ये बिल्कुल सही क्वांटिटी हो चुकी है, एक लीटर की एक चौथाई। अब फ्लेम को ऑफ कर देंगे। बबल्स भी आ रहे हैं, आप देख सकते हैं। एक मिनट के लिए स्टर फिर भी करते रहिए। अब इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे हम। इसको रूम टेम्परेचर पे आने देंगे और फिर इसको रेफ्रिजरेट करेंगे। rasmalai का जो बेस है वो बिल्कुल रेडी है। मिल्क rabri ये ठंडे होने के बाद और गाढ़ी होती है, तो ध्यान रखिए जब मैंने फ्लेम बंद करने को कहा तभी बंद कर दे। देखिए बिल्कुल ऐसी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, ना ज़्यादा पतली और ना ही ज़्यादा गाढ़ी। अब लेंगे ब्रेड। मैंने यहाँ पे चार ब्रेड लिए हैं, आप चार से छः ले सकते हैं। अब इसे कट करेंगे गोल आकार में। गोल आकार में इसको कट करने के लिए मैंने यहाँ पे लिया एक स्टेनलेस स्टील ग्लास। आप अपने मनपसंद के हिसाब से किसी भी शेप में कट कर सकते हैं, जैसे कि मैं आपको दिखा रही हूँ, आप इस शेप में भी कट कर सकते हैं, या आपके पास कोई डिब्बी हो तो उसमें भी एक गोल ढक्कन होता है, तो आप उससे भी कट कर सकते हैं। तो अब सारी ब्रेड्स को हम गोल आकार में कट कर लेंगे। टेस्टी टेस्टी bread rasmalai बस दो मिनट की देरी पर। जो भी ब्रेड्स आपकी बचती हैं तो इनको फेंके नहीं, इसे ब्रेड क्रम्स बन जाएंगे। बस मिक्सी में घुमाइए एक से दो बारी और इसी ब्रेड क्रम्स को आप फ्रिज में स्टोर कर लीजिए और जब चाहें आप इसे यूज़ कर सकते हैं। है ना बढ़िया टिप। अब बस जो हमने पीसेस कट किए हैं उसे डिप कर देंगे मिल्क rabri में और रेडी है ये टेस्टी सी bread rasmalai, घर पे बनाई गई हेल्दी पौष्टिक। ये instant bread rasmalai बनानी बहुत ही आसान है और जब भी आप बनाएंगे और सबको खिलाएंगे तो आपकी तारीफ़ करते करते लोग थकेंगे नहीं। ये रेसिपी ट्राई करें और मेरे साथ शेयर करें अपने सजेशंस एंड कमेंट्स। मुझे इंतज़ार रहता है आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स का। मिलूंगी ऐसी ही और बढ़िया बढ़िया tasty tasty easy instant recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.